स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो पर। देखिए रिसेंट में अभी गवर्नमेंट स्कूल्स की त्रैमासिक परीक्षाएं खत्म हुई हैं एंड प्राइवेट स्कूल्स की भी काफ़ी जगह हो चुकी हैं एंड काफ़ी जगह अभी रनिंग में है। तो यहाँ पर काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि त्रैमासिक परीक्षाओं का जो रिजल्ट है वो कब तक जारी हो जाएगा, किस वेबसाइट पर इसके मार्क्स अपडेट किए जाते हैं, कहाँ से हम चेक कर पाएंगे कि स्कूल ने हमें कितने मार्क्स दिए हैं, कितने मार्क्स हमारे बोर्ड ऑफिस में भेजे गए हैं, साथ में ये जो मार्क्स हमारे आए हैं इसका कितना परसेंटेज हमारा बोर्ड एग्जामिनेशन के रिजल्ट में ऐड किया जाएगा। ऐसे काफ़ी सारे डाउट्स आप सभी की तरफ से आ रहे थे, तो इन्हीं सभी क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको इस वीडियो में कर देता हूं। एंड तक बने रहिए, नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन आइकन जरूर से ऑन करके रखिएगा। mp board exam से जुड़ी सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप तक टाइम पर पहुंच जाएंगी। अब देखिए मैं आपको डेट्स बता देता हूं कि आपका जो रिजल्ट है वो कब तक जारी हो सकता है। mp board की तरफ से यहाँ पर दो नोटिस जारी किए गए थे। एक तो पुराना नोटिस आया था जिसमें कि आपको टाइम टेबल वगैरह भी बताया गया था। इसी में यहाँ पर एक पॉइंट दिया गया था, अगर आप यहाँ पर ध्यान से पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि जितने भी स्कूल्स हैं उन सभी को जो भी बच्चों के मार्क्स अभी इन एग्जामिनेशन में आए हैं वो बोर्ड ऑफिस में भेजना है, यानी कि उनके पास उनकी आईडी पासवर्ड होती है विमर्श पोर्टल की, वहाँ पर ये आपके मार्क्स अपडेट करते हैं। तो उसकी जो डेट यहाँ पर दी गई थी वो दी गई थी 30 सितंबर। अब काफ़ी जगह ऐसा भी हुआ था कि भारी बारिश के कारण आपके जो एग्जाम है वो पोस्टपोन कर दिए गए थे, उसका फिर नया टाइम टेबल आया था। mp board ने नई डेट्स दी थी, जो एग्जाम आपके 15 और 16 सितंबर को कैंसिल हो गए थे तो उनकी नई डेट्स आपको 25 से 26 के बीच में दी गई हैं। तो उनके जो एग्जाम हो जाएंगे, फिर उनकी जो कॉपी चेक हो जाएंगी, तो उनके जो मार्क्स हैं वो 5 सितंबर तक बोर्ड में भेजे जाने हैं। तो ये जो डेट्स मैंने आपको बताई है ये आपके रिजल्ट की डेट नहीं है। नोटिस में काफ़ी बच्चे पढ़ के कन्फ्यूजन में आ गए थे कि ये जो डेट्स दी गई हैं वो हमारे रिजल्ट की डेट दी गई हैं, वो डेट्स आपके काम की नहीं है। ये जो डेट्स हैं 30 सितंबर और 5 अक्टूबर ये आपके स्कूल्स के काम की हैं, क्योंकि इन डेट्स तक आपके स्कूल्स को जो बच्चों का डेटा है, जो भी उनके मार्क्स आए हैं वो बोर्ड ऑफिस में भेजने हैं, उनके पास ये पूरी इन्फॉर्मेशन होती है। अब आपका जो रिजल्ट है वो कब तक आ जाएगा, तो देखिए आपका जो रिजल्ट है वो किसी भी वेबसाइट पर जारी नहीं किया जाएगा। आपका वेबसाइट पर रिजल्ट से बोर्ड एग्जामिनेशन का आता है। ये जो आपका एग्जाम हो रहा है, जो मार्क्स आपके चढ़ाए जाते हैं स्कूल से, वो आप नहीं देख पाते हो कि आपके कितने मार्क्स वहाँ पर चढ़ाए गए हैं। आपका जो रिजल्ट है त्रैमासिक परीक्षा का वो आपके स्कूल्स में ही आपको बता दिया जाएगा, या तो बाहर चार्ट वगैरह चिपका दी जाएगी उसमें आपके मार्क्स रहेंगे, या फिर आपके जो भी सब्जेक्ट टीचर्स है वो आपको मार्क्स बता देंगे। एंड अगर आप प्राइवेट स्कूल से तो आपके यहाँ पर तो पीटीएम वगैरह होती है, तो उसमें आपको मार्क्स बता ही दिए जाते हैं कि आपके कितने मार्क्स आए हैं। अब बात करते हैं कि ये जो मार्क्स आपको बताए जाएंगे, यानी कि आपका जो रिजल्ट आएगा वो कब तक आ जाएगा। 30 सितंबर और 5 अक्टूबर तो आपके जो मार्क्स है वो बोर्ड ऑफिस में भेजे जाएंगे, तो फिर आपका जो रिजल्ट है वो इसके एक हफ्ते के बाद आपको बताया जाता है। जैसे कि अगर आप मानिए कि जिन बच्चों का एग्जाम हो गए थे टाइम पर 30 सितंबर तक अगर उनके मार्क्स बोर्ड ऑफिस में भेज दिए गए तो उनका जो रिजल्ट है वो 1-2 अक्टूबर के बीच में उनको बता दिया जाएगा। साथ में जिन बच्चों के एग्जाम नहीं हो पाए थे 15 और 16 के, उनके एग्जाम 25 और 26 में होने हैं एंड उनके जो मार्क्स है वो 5 अक्टूबर तक बोर्ड ऑफिस में भेज दिए गए, तो आपका जो रिजल्ट है वो नेक्स्ट वीक आपको बता दिया जाएगा। अब बात करते हैं कि इसके कितने परसेंटेज मार्क्स हमारे बोर्ड एग्जामिनेशन के रिजल्ट में ऐड किए जाएंगे। देखिए वैसे तो मैंने आपको बता ही दिया था एक वीडियो में कि अगर आप 10th में हैं तो ही आपके इन एग्जाम्स के मार्क्स बोर्ड एग्जामिनेशन के रिजल्ट में ऐड किए जाएंगे। अगर आप 11th या 12th में हैं तो आपके मार्क्स ऐड नहीं किए जाते हैं।
आपके जो मार्क्स है वो प्रोजेक्ट एंड प्रैक्टिकल्स के बेस पर दे दिए जाते हैं। पर अगर आप टेंथ में हैं तो मैंने आपको बता दिया था कि त्रैमासिक के आपके पाँच नंबर रहेंगे, अर्धवार्षिक के पाँच रहेंगे, बाकी आपके जो मार्क्स रहेंगे वो प्रोजेक्ट के रहेंगे। तो यहाँ पर आपको पाँच नंबर पूरे तभी दिए जाएंगे जब आपके मार्क्स फर्स्ट डिवीज़न के आएंगे। सेकंड डिवीज़न के अगर आपके मार्क्स आते हैं तो यहाँ पर आपको चार नंबर वहाँ पर ऐड किए जाएंगे। एंड अगर आपके मार्क्स थर्ड डिवीज़न के आते हैं, ये जो डिवीज़न की बात कर रहा हूँ ये मैं आपके परसेंटेज की बात कर रहा हूँ, अगर थर्ड डिवीज़न के आते हैं तो फिर आपको तीन मार्क्स वहाँ पर दिए जाएंगे। तीन से कम मार्क्स वहाँ पर किसी को भी नहीं दिए जाते हैं, यानी कि ये जो मार्क्स आपके ऐड होते हैं वो तीन से कम किसी के भी नहीं होते हैं। तो तीन मार्क्स तो मिनिमम आपके ऐड वहाँ पर होंगे ही। तो उम्मीद है कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। आज की वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझसे Insta पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।